आज मैं बनाने वाली हूँ चावल का आटा, बिस्किट और अंडा का एक तेस्टी नस्ता रेसिपी, बिस्किट पिठा हेलो फ्रेंड्स, डिके स्पाइसी कीचेन में आप सबका स्वगत है तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं तो यह पर मैंने ले लिया है 300 ग्राम चावल का आटा, चावल का आटा आपको मार्केट मेजिली मिल जाएगा, नहीं तो घर पर भी आप बना सकते हो अब एक एक करके डालेंगे अंडा तो डालेंगे 5 अंडा अब अच्छे से मिक्स करेंगे अब और एक अंडा डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे अब डालेंगे चीनी और डालेंगे दो अंडा पानी नहीं डालेंगे आपको अगर लेगे बेटर मोटा है तो अंडा डाल दीजिए और अगर लेगे के बेटर पतला है तो चावल का अटा डाल दीजिए थोड़ा सा अब मिक्स करेंगे बेटर में कोई लम्स रहना नहीं चाहिए इसलिए अच्छा से मिक्स करेंगे अब क्लेबर के लिए डाल देंगे इलाइची पाउडर मिक्स कर लेंगे बेटर को बहुत ज़्यदा पतला नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यदा गाड़ा भी नहीं रखेंगे अब बेटर रेडी है यहां पर मैंने ले लिया है बिस्किट अब ग्यास को ओन करके कड़ाई चड़ा देंगे पी डालेंगे रिफाइन ओयल अब हाई फिलेम में तेल को अच्छा से गरम कर लेंगे अब बिस्किट को बेटर में डीप करेंगे और अच्छा से कोट करके डालेंगे तेल में फ्राइ करने के लिए एक एक करके कोट करेंगे बिस्किट को और डालेंगे तेल में फ्राइ करने के लिए दुनों साइट से अच्छा से फ्राइ कर लेंगे दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो चुका है तो इसको निकाल लेंगे तेल से पी रग लेंगे प्लेड में बाकी बिस्कित को डिप करेंगे बेटर में और डालेंगे तेल में फ्राई करने के लिए दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे आप निकाल लेंगे तेल से पी रग लेंगे एक प्लेड में अब तेल को एक बार अच्छे से गरम कर लेंगे हाई फ्लेम में अब बिस्कित को डालके फ्लेम को कर देंगे मीडियम फ्लेम को हाई नहीं रखेंगे नहीं तो जल जाएगा अर अंदर से ये कच्छा रह जाएगा इसलिए फ्लेम को मेडियम ही रखेंगे अब निकाल लेंगे तेल से और रख लेंगे प्लेड में अब बचे होई बिस्कित को डीप करेंगे बैटर में और अच्छा से कोट करके डालेंगे तेल में प्राइ करने के लिए और प्लेम को रखेंगे मेडियम आप इस रेसिपी को जरूर बनाए बच्चे और बड़े सभी पसंद करेंगे मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आये है तो प्लीज लाइक, सियार और सब्सक्राइब करना ना भूले आप दोनों साइड से पिठा फ्राई हो चुका है आप पिठा को रग लेंगे प्लेड में थैंक्स पर वाचिंग प्लेट रेसित कर लेंगे